देवभूमि Himachal Pradesh में अब जबरन धर्मांतरण करवाने पर 7 साल तक की सजा हो सकती है। प्रदेश सरकार ने Himachal Pradesh धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम 2019 के विधेयक की अधिसूचना जारी कर दी है। इस कानून के प्रावधानों के तहत अब जबरन धर्मांतरण पर 3 माह से 7 साल तक की सजा दी जाएगी। इस कानून में अलग अलग वर्ग और जातियों के लिए अलग अलग प्रावधान रखा गया है। Himachal Pradesh धर्मांतरण पर कानून लाने वाला पहला राज्य था, लेकिन कुछ पेचीदगियों की वजह से यह कानून आज से लागू किया जाएगा।
देखिए, Himachal Pradesh जो है वो पहला राज्य है जिसमें 2006 में एक कानून बना था धर्मांतरण से संबंधित, लेकिन उसके प्रोविजन जो है वो बहुत माइल्ड थे। इसलिए जो है वो जयराम सरकार ने 2019 में जो है वो विचार करके एक नया धर्मांतरण से संबंधित जो है वो विधेयक विधानसभा में लाया, जिसमें पूरी डिबेट हुई और उसके बाद जो है वो बिल जो है स्वीकार हुआ और वो अधिनियम बन गया। राज्यपाल से उसकी असेंट हो गई थी। उस एक्ट में एक प्रोविजन होता है कि एक्ट जो है वो रूल्स बनाने होते हैं, वो सरकार बनाती है, विभाग बनाता है, गृह विभाग को रूल्स बनाने थे। और दूसरा उस ही बिल में ये प्रावधान भी होता है कि ये बिल कब से लागू होगा, इसका अलग से अधिसूचना जारी करनी पड़ती है। वो अधिसूचना जो है वो कल जारी हुई है। इसके रूल्स भी बना दिए गए हैं जो इस बार के मंत्रिमंडल ने जो है स्वीकार किए हैं, और अब ये प्रभावी रूप से जो है वो लागू हो गया है पूरे प्रदेश में।
Ujjwal Himachal के लिए Shimla से ब्यूरो रिपोर्ट।